Dear student, we have to discuss early childhood education for sustainable development in Sweden. हमने इससे पहले यूएसए की बात कर चुके हैं, कीनिया की बात कर चुके हैं। कीनिया के अंदर यूके का जो रोल है उसके ऊपर हम गुफ्तगू कर चुके हुए हैं, नॉर्वे के ऊपर बात कर चुके हुए हैं और अब हम early childhood education जो है स्वीडन के ऊपर आज बात करेंगे। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के मुताबिक उनका प्लान, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के मुताबिक स्टैब्लिशमेंट ऑफ द ईसी, उसमें उन्होंने क्या रोल प्ले किया, किस तरीके से उन्होंने करिकुलम डेवलप किया, प्रोसीजर क्या अडॉप्ट किया, क्या स्कूलों के साथ लेके गए या इंडिपेंडेंट बनाया और उनमें से किन किन का रोल है, ये तमाम बात जो है इसके ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे स्वीडन के हवाले से। स्वीडन के अंदर जो एस्टिमेट किया गया वो तकरीबन 550,000 चिल्ड्रन जो है वो under the age of the 18 मौजूद थे। वन फिफ्थ उनकी जो पॉपुलेशन है वो फॉरेन कंट्री में से है। 92% फादर्स और अप्रॉक्सीमेटली इतने ही ख़वातीन जो हैं वो एम्प्लॉयड हैं, जॉब होल्डर हैं। वहाँ पर इसकी बहुत ज़्यादा नीड को देखा गया और देखने के बाद ये फैसला किया गया कि यहाँ पर early childhood education को स्टैब्लिश किया जाए। उसके स्टैब्लिश करने के लिए स्वीडन के अंदर जो है उन्होंने इसको लेबल किया pre school for the children one to five, यानी वो तमाम बच्चे जिनकी एज एक साल से पाँच साल तक थी उनको डिक्लेयर कर दिया गया। लेकिन जो प्री स्कूल का कंसेप्ट था, जहाँ पे करिकुलम इन्वॉल्व होता है, जहाँ पे टीचर्स इन्वॉल्व होता है, जहाँ पे ट्रेनर्स इन्वॉल्व होता है, वो थ्री टू फाइव इयर्स किया गया। यानी उन्होंने अपने एजुकेशन सिस्टम में एक से पाँच साल के बच्चे को प्री स्कूल लेबल कर दिया। लेकिन जब हम करिकुलम की बात करते हैं, जब हम एक्टिव आवर्स की बात करते हैं, और वो तकरीबन थ्री आवर्स पर डे के हिसाब से उसके आवर्स बनते हैं, जिसके मुताबिक करिकुलम डेवलप किया गया, जिसके मुताबिक टीचर्स को ट्रेन किया गया, जिसके मुताबिक स्किल्स डिफाइन की गई, जिसके मुताबिक कॉग्निशन को डिफाइन किया गया, जिसके मुताबिक बिहेवियर डेवलपमेंट को डिफाइन किया गया, इसको जो डिफाइन किया गया।
वो approximately 525 hour a year declare किए गए। अगर हम उसे पर डे के हिसाब से कैलकुलेट करें तो ये तकरीबन तीन घंटे पर डे बनता है। इसका मतलब ये हुआ कि स्वीडन ने क्या किया कि एक साल से पाँच साल के बच्चे को लेबल कर दिया प्री स्कूल, लेकिन जो प्रॉपर स्कूलिंग का जो कंटेंट था उसको लेबल किया तीन साल से पाँच साल तक। तीन साल से पाँच साल का जो बच्चा था उसको प्रॉपर एजुकेट किया गया और उसे एजुकेट करने के लिए तमाम बातों को सामने रखा गया, यानी उसका करिकुलम डिफाइन किया गया। करिकुलम डिफाइन करने के बाद उसका टीचर डिफाइन किया गया, टीचर की क्वालिफिकेशन को डिफाइन किया गया, इंफ्रास्ट्रक्चर को डिफाइन किया गया, जो उसके अंदर कॉम्पिटेंसी डेवलप करनी है उसको डिफाइन किया गया, नॉलेज को डिफाइन किया गया। यानी अगर हम मुख्तसर तौर पर अगर हम इसकी बात करते हैं तो हम ये कह सकते हैं कि early childhood education जो है वो अप्रॉक्सीमेटली तीन से पाँच साल की बनती है, लेकिन जो लेबल की गई है वो वन टू फाइव इयर्स की की गई है। एक से तीन साल का जो बच्चा था उसको अगरचे early childhood education के अंदर शामिल तो किया गया, यानी लेबल तो कर दिया गया, उसे प्री स्कूल का नाम दे दिया गया, लेकिन एक से तीन साल का जो बच्चा है उसका करिकुलम डिफाइन नहीं किया गया, उसका टीचर डिफाइन नहीं किया गया, उसके टीचर की क्वालिफिकेशन डिफाइन नहीं की गई, उसके बाद वो कंटेंट डिफाइन नहीं किया गया कि लर्नर ने कौन सा कंटेंट पढ़ना है और टीचर ने कौन सा पढ़ाना है, वो डिफाइन नहीं किया गया। तो अगर हम इसको समराइज करें और हम बात करने की कोशिश करें तो स्वीडन ने एक से पाँच साल तक प्री स्कूल जो है उसको लेबल किया, लेकिन उसकी प्रॉपर स्कूलिंग जो है वो थ्री टू फाइव इयर्स है और इस थ्री टू फाइव इयर्स के अंदर जो है अप्रॉक्सीमेटली थ्री आवर्स पर डे उसने टीचिंग की, जिसका बाकायदा करिकुलम डिफाइंड था, जिसका टीचर डिफाइंड था, जिसका असेसमेंट डिफाइंड थी, और उसके लिए जो उन्होंने चार्ज किया वो अप्रॉक्सीमेटली 140 यूरो जो है ना उन्होंने उसके ऊपर चार्ज किया पेरेंट्स से।